सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। Army portal की नई भर्ती कब तक आएगी, फॉर्म अप्लाई कब से स्टार्ट होंगे, कौन कौन इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, education qualification, height, chest, physical और आर्मी की पोर्टल भर्ती में अगर आप सिलेक्ट हो जाते हो तो आपको क्या क्या वहां पे काम करना पड़ता है, इसकी ए टू जेड सारी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। तो फिक्र ही क्या है बात, जब Sourav Mishra inform YouTube channel है आपके साथ, आपका भाई है ना, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। तो ये जो आपकी नई भर्ती आ रही है ये आपकी हिमाचल हिल पोर्टल कंपनी की तरफ से नई भर्ती निकाली जा रही है और इसमें आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको आर्मी के साथ काम करना है। अब क्या काम करना है क्या नहीं, इसकी सारी जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। और ये नई भर्ती बहुत जल्दी आ रही है, जिसमें टोटल पोस्ट की संख्या कितनी रहेगी तो बारह सौ पचास वैकेंसी आपको ये नई भर्ती देखने को मिलेगी। इसमें दोस्तों ऑल ओवर इंडिया के फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें फॉर्म अप्लाई करने के लिए अगर हम लोग एज की बात करें तो अठारह से लेके अगर दोस्तों आप चालीस साल तक की उम्र के हो तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आप मैट्रिक पास हो तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर पाओगे। और इस job location all over India रहता है। बात बाकी दोस्तों एज इलेक्शन की बात करें तो अगर दोस्तों आप एससी एसटी कैंडिडेट हो तो आपको पांच साल का इलेक्शन, ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल का इलेक्शन मिल जाता है। और मेरे दोस्त इसमें दोस्तों जो आपकी भर्ती कराई जाती है उस भर्ती प्रक्रिया क्या होती है तो इसकी भी जानकारी दूंगा। पहले आप लोग पोस्ट की जानकारी देख लें तो कौन कौन से पोस्ट पे भर्ती आने वाली है। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहले पोर्टर्स की भर्ती आएगी एक हजार चालीस पदों पे। इसके बाद दोस्तों आपके मेड सिविलियंस की भर्ती आने वाली है एक सौ दस पदों पे। सफाई वाला की पचास भर्ती निकाली जाएगी, मतलब पचास वैकेंसी आएगी। और इसी साथ कुक की वैकेंसी भी ऐड होने वाली है। इसमें दोस्तों आपका अप्रोक्स जो वैकेंसी होगी बारह सौ पचास पदों पर नई वैकेंसी रहने वाली है। इसमें दोस्तों फॉर्म अप्लाई करने के लिए हम लोग एज की बात करें तो अट्ठारह से लेकर चालीस साल तक उम्र है तो फॉर्म अप्लाई कर पाओगे। सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है इसका, इसकी भी जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो अगर सिलेक्शन प्रोसेस की हम लोग बात करें तो सबसे पहले दोस्तों इसके होते हैं आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। इसके बाद दोस्तों आपको फिजिकल वहां पर कंडक्ट कराया जाता है। फिजिकल आपका कितना होता है तो सोलह सौ मीटर का रनिंग होता है, छह मिनट का अप्रोक्स आपको टाइम मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों इसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं, इसके बाद इसका मेडिकल होता है और then दोस्तों आपको फाइनली ज्वाइन लेटर दे दिया जाता है और आपका भर्ती हो जाता है Army Portal की नई भर्ती में। इसमें एग्जाम नहीं कराया जाता है, ये बहुत बड़ी चीज है। एग्जाम वगैरह इसमें कुछ भी कंडक्ट नहीं होता है। और सैलरी की बात करें तो सैलरी बहुत ही अच्छी खासी मिलती है मेरे दोस्त, तीस हजार साठ रुपए का आपको सैलरी मिलता है अप्रोक्स अगर आप भर्ती हो जाते हो तो। ऐसा नहीं कि दस बीस हजार में सल्टा दिया, ऐसा नहीं है। अप्रोक्स तीस हजार प्लस दोस्तों आपको सैलरी यहाँ पे मिल जाती है, तो ये बहुत ही बड़ी बात है। और डिफरेंट पोस्टों पे दोस्तों जितनी वैकेंसी है सब पे दोस्तों सैलरी आपकी एक ही रहती है। इसमें आपको T A D A H R A वगैरह सब कुछ प्रोवाइड कराया जाता है, तो ये सबसे बड़ी बात है मेरे दोस्त। और इसमें दोस्तों सिलेक्शन लेना है तो इसमें दोस्तों ज्यादा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। इसमें इसका मेन जो होता है वो डॉक्यूमेंट होता है और ये एक ओपन Rally भर्ती जैसी होती है जहां पे दोस्तों ज्यादा टेंशन की जरूरत नहीं है। आप डायरेक्ट सारा डॉक्यूमेंट लेके जाओगे, वहां पे आप फिजिकल दोगे, जैसे ही आप फिजिकल पास हो जाओगे इसके बाद दोस्तों एक छोटा सा आपका मेडिकल होगा और then दोस्तों आपका नौकरी हो जाएगा।
बट ये जो आपका नौकरी होगा वो क्या दोस्तों परमानेंट जॉब रहेगा? जी नहीं, ये आपके टेम्पोररी सर्विस रहती है, मतलब मात्र छह महीने का आपको वहां पे काम करने का मौका मिलेगा। छह महीने के बाद वहां से आपको हटा दिया जाएगा, ठीक है। और फिर एक बार भर्ती कंडक्ट कराई जाएगी और फिर से बच्चों को वहां पे ऐसे ही रैली देना पड़ेगा और जो बच्चे सिलेक्ट होंगे फिर से उनको छह महीने तक का वर्क मिलेगा। और इस छह महीने के अंदर आपका जो सैलरी होगा तीस हजार साठ रुपए का सैलरी रहने वाला है, जो कि बहुत ही अच्छा सैलरी माना जाता है। तो अगर आप इस रैली में भर्ती देने जाओगे तो आपको कौन कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो आपको रेडी करना है, तो आपको ओरिजिनल आधार कॉपी आपका वहां पे लेके जाना है, बैंक पासबुक आपका होना चाहिए, या तो एसबीआई तो पंजाब नेशनल बैंक का, और बाद बाकी जनधन अकाउंट वाला वहां पे एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए और इसी के साथ दस तो आपके पास रेवेन्यू स्टैम्प भी वहां पे लेके जाना पड़ेगा। एक मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए, सिंगल जो आपका फोटो होगा वो चार और कलर फोटो आपको दो, सिंगल फोटो आपके पास छह और कलर फोटो आपके पास चार होना चाहिए। करेक्टर सर्टिफिकेट और एक पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट आपको ओरिजिनल अपने एरिया के थाना से निकालना पड़ेगा। इसमें दोस्तों ये लिखा हुआ कि आपके ऊपर कोई केस वगैरह नहीं है और करेक्टर सर्टिफिकेट आप एक लेके जाओगे और ये सारे डॉक्यूमेंट दोस्तों आपको सब कुछ लेके जाना है। और ये जितना भी डॉक्यूमेंट है ये सब मैंने दोस्तों मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे इसका फॉर्म प्रोवाइड करा दूंगा कि जिस फॉर्म को आपको भर के लेके जाना है और ये सारे डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं, वो फॉर्म दोस्तों मेरे टेलीग्राम चैनल अवेलेबल हो जाएगा। तो वहां पे दोस्तों सब कुछ अटैच करके लेके जाना है और ओपन रैली भर्ती में जाके दोस्तों अपना नौकरी कंफर्म करना है हिमाचल हिल पोर्टल की भर्ती में। अब इसका दोस्तों अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है, इसमें भी डिफरेंट पोस्टें होती है, जैसे मैंने आपको कहा कुक, सफाई वाला, पोर्टर्स की भर्ती होती है। तो अप्रोक्स का काम होता क्या है, तो इनका काम होता है दोस्तों ट्रांसपोर्ट का काम होता है, इधर से उधर। आप सबको पता है आर्मी के कुछ ऐसे भी एरिया है जहां पे गाड़ी नहीं पहुंच सकती है, तो वहां पे दोस्तों क्या है, ये जो पोर्टर्स की भर्ती कराई जाती है इन लोगों को खाना पानी सब कुछ पहुंचाना होता है जहां पे आर्मी का कैंप है। तो ये दोस्तों इधर से उधर का ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं और इन्हें दोस्तों वर्दी दिया जाता है आर्मी का, बट वो गन वगैरह इशू नहीं होता है, ये खाली आर्मी की वर्दी पहने काम कर सकते हैं बस, और इससे ज्यादा और कुछ इनको नहीं इशू किया जाता है। हाँ, आर्मी की वर्दी मिलती है। अब पेमेंट भी दोस्तों आपका बहुत ही अच्छा खासा होता है, तीस हजार साठ रुपये पेमेंट कम नहीं होता है, लेकिन ये परमानेंट भर्ती होती नहीं है। छह महीने के बाद आपको फिर से बाहर निकाल दिया जाएगा और इसके बाद फिर से नई भर्ती कराई जाएगी। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और बात बाकी जिन बच्चों का अच्छा वहां पे स्किल वगैरह होता है, जैसे कुकिंग खाना बहुत अच्छा बनाते हो, तो कोई टेंशन की जरूरत नहीं है। वो लोग पेपर में लिख लेते हैं कि और एक बार भर्ती करा रहे, लेकिन आप ही को फिर से वहां भर्ती करा दिया जाता है। फिजिकल वगैरह भी नहीं होता जो पुराने बच्चे होते हैं। तो इस टाइप की होती है भर्ती और बहुत ही अच्छी भर्ती है, बहुत बच्चे सर्विस कर रहे हैं। अब दोस्तों मैं बता दूं, जो ये आर्मी हिल पोर्टल की भर्ती है ये हर साल आती थी अप्रैल के महीने में, लेकिन इस साल दोस्तों इलेक्शन के चलते ये नई भर्ती अभी तक नहीं निकाली गई है और न ही इसका एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया है। ये जिसका एडवर्टाइजमेंट है, इसका पुराना एडवर्टाइजमेंट निकाला गया था 2023 में, पर 2024 के अप्रैल महीने में अब इसका न्यू एडवर्टाइजमेंट नहीं आया है आर्मी हिल पोर्टल की भर्ती का। तो अब इसका जो न्यू एडवर्टाइजमेंट है वो कब तक आएगा और भर्ती कब तक कंडक्ट कराई जाएगी, तो इलेक्शन के चलते अभी तक भर्ती कंडक्ट नहीं कराई गई है।
बट इलेक्शन बहुत जल्दी खत्म हो रहा है, तो क्या इलेक्शन खत्म होने के बाद ये नई भर्ती कंडक्ट कराई जाएगी इलेक्शन से पहले? तो मेरे दोस्त बहुत ज्यादा चांसेस है कि इलेक्शन से पहले ये भर्ती को कंडक्ट कराया जाए और ये भर्ती के बारे में नोटिफिकेशन भी रिलीज कर दिया जाए। बट अप्रैल महीने में अब ये भर्ती कंडक्ट ना करा के ये मई महीने में भर्ती कंडक्ट कराई जाएगी, पूरे पूरे चांसेस हैं और 90% चांस निकल के आ रहा है कि मई महीने में दोस्तों Army portal की नई भर्ती का नोटिफिकेशन भी आपको देखने को मिल जाएगा इसी वेबसाइट पे। जैसे ही इसका नोटिफिकेशन आता है मैं आपको वीडियो बना के प्रोवाइड करा दूंगा और आपको सारा डॉक्यूमेंट वगैरह बता दूंगा और उस टाइम पे आप चल जाना। अभी तो ये भर्ती नहीं आई है, बट दोस्तों इस बार अप्रैल महीने में भर्ती नहीं आएगी। मई के दोस्तों फर्स्ट से लेकर सेकंड वीक के भीतर दोस्तों आर्मी हिमाचल पोर्टल की नई भर्ती आ जाएगी और इसके फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो जाएंगे। पूरे आसार हैं दोस्तों कि ये दोस्तों मई महीने के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक तक आपको देखने को मिल जाएगी। थोड़ा सा इंतजार करो। और ये भर्ती में दोस्तों उन बच्चों के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिन बच्चों का एग्जाम अच्छा नहीं हो पाता है, वो लोग बहुत सारी भर्ती में जाते हैं बट एग्जाम उनका दोस्तों अच्छा नहीं है, पढ़ाई अच्छा नहीं है, सिलेक्शन नहीं हो पाता है, तो उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छी खासी भर्ती होती है। बट प्रॉब्लम ये है कि सिर्फ छह महीने की भर्ती होती है। आर्मी की वर्दी तो पहनने को मिल जाएगी बट वो राइफल वगैरह नहीं मिलेगा और वो चीज ही तो मेन इंपॉर्टेंट होता है। तो बात बाकी जिन बच्चों को सिलेक्शन लेना है वो तैयार हो जाओ, नेक्स्ट महीना इसकी भर्ती आएगी। फिजिकल वगैरह तैयारी करो, सोलह मीटर का रनिंग छह मिनट के अंदर दोस्तों क्वालिफाई करने का यहाँ पे टाइमिंग दिया हुआ है, लेकिन वहां पे पांच पैंतालीस का टाइम मांगा जाता है क्योंकि जो बच्चे प्रीवियस ईयर में गए हुए थे, मेरे ही दोस्त हैं, यूट्यूबर्स ही हैं, वो लोग भी गए हुए थे, वहां बोलते हैं कि बहुत टाइम कम दिया जाता है, पांच पैंतालीस का टाइम दिया जाता है। जो बच्चे पांच मिनट पैंतालीस सेकंड में फिजिकल क्वालिफाई कर जाते हैं उन लोग को वहां पे सिलेक्ट किया जाता है, बाद बाकी दोस्तों और लोग को सिलेक्ट नहीं किया जाता है। तो वो चीज आपको याद रखना है, फिजिकल तैयारी अच्छे से करनी है और इसका जो फॉर्म अप्लाई स्टार्ट होगा वो आपके मई के फर्स्ट सेकंड वीक तक स्टार्ट हो जाएगा, तो तैयार हो जाओ। और ये भर्ती दोस्तों आपके आ, हिमाचल हिल पोर्टल कंपनी के द्वारा भर्ती कंडक्ट कराई जाती है और पिथौरागढ़ में तो भर्ती कंडक्ट करा दी गई है। अब बात बाकी हिमाचल की भर्ती बची हुई है तो इसका ही फॉर्म अप्लाई मई महीने में स्टार्ट हो जाएगा, तो तैयारी रखो। और जिस भर्ती को भर्ती में जाना है, ओपन Rally भर्ती है, डायरेक्ट सिलेक्शन लेना है, तो वो तैयार हो जाओ। और राइफल की आशा मत करना, राइफल नहीं मिलेगा, लेकिन वर्दी आपको आर्मी की दी जाती है, पैंट वगैरह शू वगैरह सब कुछ मिलता है और काम भी आपका बहुत ही मेहनती वाला होता है। ऐसा नहीं काम बहुत आसान है, इधर से उधर ट्रांसपोर्ट करना मतलब पहाड़ के ऊपर रोज चढ़ना है उतरना है, तो भाई मुश्किल तो होगी। और इसमें कोई ट्रेनिंग वगैरह होती है कि नहीं? तो जी नहीं, इसमें कोई भी ट्रेनिंग नहीं होती है। जैसे ही आपका ज्वाइनिंग हुआ कल से ही आपको काम स्टार्ट कर देना है, इसीलिए तो फिजिकल वगैरह कनेक्ट कराया जाता है। तो कोई भी ट्रेनिंग वगैरह नहीं होता है, डायरेक्ट आपको जैसे ही आपका ज्वाइनिंग हो वैसे ही आपको काम स्टार्ट कर देना है और छह महीने तक आपको कंटिन्यू काम करना है। तीस हजार साठ रुपए की आपको सैलरी मिलेगी। और इसके मैं सारी जानकारी दे दी है, अगर कुछ भी डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप मुझे कमेंट कर सकते हो। इसका फॉर्म अप्लाई मई महीने में स्टार्ट हो जाएगा, मई के सेकंड वीक या फर्स्ट वीक से। तो जय हिंद, जय भारत। कुछ भी डाउट हो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, कमेंट कर सकते हो।